तो गाइज यह है चतिस घर का सबसे बड़ा देम जिसे गंग्रेल देम कहा जाता है आप देख सकते हैं कितना सारा यहां पर बोट है और यहां पर क्या रिसॉट बनाया गया है सभी खुब्सूरत नजारा तो यहीं है यहां का नजारा देखने के बाद तो पूरा पैसा वसुल हो गया भाई आज हम लोग जाने वाले हैं धमतरी धमतरी का गंग्रेल डेम बिले माता मंदिर अंगार मुती मंदिर जितने भी घुमने लायक जगा है उन सभी को कवर करने वाले हैं तो बने रही हैं हमारे ब्लाग वीडियों के वीडियों पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें और शेयर जरू करें तो चलिए चलते हैं धमतरी में और हम लोग अभी हैं गंग्रेल डेम के उपर में तो आगे की और चलते हैं और नीचे से भी आपको नजारा दिखाएंगे कार दो कि प्लाइब टेखाएंगे बार देखाएंगे की डाइब इसाल की और हम रेम से पक्षेया और दो च रहुषोन जेरुता भý खूा क्वटीयों कि के अप्तुन म outsider देर तू आव हैं बाना ब insufficient on गेट के उपर से देम के निशे को देखने पर ऐसा दिखता है यहां करना जारा गंगरेल डेम के गेट के उपर जाना खतरों से खाली नहीं है इसलिए गेट के उपर जाना सब तमना ही है अगर आप गंगरेल डेम को यहां देखने के लिए आते हैं तो ओवर ब्रीज में जाना सकता मना है आपको गंगरेल डेम को दूर से ही देखना पड़ेगा लेकिन हम आपको गंगरेल डेम के गेट के उपर कभी नजगरा दिखाएंगे इस वीडियो के माध्या है इस ओवर ब्रीज के नीचे ही चौदा गेट बनाए गए हैं आप देख सकते हैं कि इतना बड़ा डेम है यह और लबा लग पानी भड़ा हुआ है यहां पर जहां तक भी दिखाई देता हैं वहां तक पानी ही पानी है और यहां से हम गंग्रेल देम के नीचे की और जा सकते हैं चलिए चलते हैं गंग्रेल देम के नीचे की और दिखाते हैं नीचे का नाजारा कर रात को आए थे हम लोग रहा और यहां प्लोड फपर- का WK डबाए देखने के लिए नहीं मीला कर आप देख सकते हैं कि इतना सांदार ना जा रहा है यहां का चौदा गेटों का अभी तो फिलहाल एक भी गेट ओपन नहीं है बट एक महिने पहले चौदा के चौदा गेट ओपन हुआ था तब का महिने एक वीडियो बनाया है अगर आप चाहे तो दिस्क्रेप्शन में लिंक है जाके वह हो जो फुल वाच कर सकते हैं बहुत ही ज्यादा लबा लब भरा हुआ है यह देम इसी करण इस दिन में वोटिंग कभी सुधा दिया गया है जुम करते आपको दिखा देते हैं वहाँ देखिए वहाँ पे वोट चलता है हम वहाँ आजा के आपको नर्जिक से भी दिखाएंगे हम वहाँ आपको नर्जिक से भी देखिए वहाँ आपको नर्जिक से भी दिखाएंगे यह तो रहा गंगरेल देम देम को तो आपने देखी लिया तो चलिए सामने की और एक गाडन है आपको गाडन की और ले जाते हैं और गाडन को भी दिखाते हैं आपको दिखाते हैं गाडन को अब हम लोग गाडन हमने आये हैं अब इधर गाडन देखने चा रही है और कफी लंबा शिरी है यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना लंबा शिरी है तो चलिए सिरी के उपर चरते हैं उसके बाद आपको वहां का नजाला दिखाते हैं वोडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंन करें सेर करें और चैनल पर नहीं है तो सस्काइब जोई करें करें प्र करें तो स्काइब प्र नहीं है तो अप्र नहीं है यह पर लेप्र से एक नुप नहीं है जिसमें जाना अभी मना है इस काड़ हम लोग वहां नहीं जा सकते हैं बट नीचे से ही हम आपको विव दिखाते हैं देखे कितना संदार विव है यहां का गोवा जैसा फिल हो रहा है गंगरेल डेम को यूँ ही मिनी गुवा नहीं कहा जाता यहां का नेचर ही इतना खासम खास है कि इसे मिनी गुवा कहा जाता है अभी तक तो के वाल मां ही सुना था गंगरेल डेम को फाइनली आज दर संदार विव दिखाते हैं और जितना मैं ने सोचा था गंगरेल डेम के बारे में उससे कहीं जश्यादा अच्छा है कई जदा कुश्या थे अगर आप ने अभी तक गंगरेल डेम नहीं देख वाल्धास जाई एक बाल देखिए गंगोरेलं को बहुत ही खुप्सूरत ना जा रहा है यहां कर और यह है वोट पाइंट यहां पर आप वोटिंग कर सकते हैं कर देखिए यहां पर छोटा छोटा पानी जहाज है इसमने आप वोटिंग कर सते हैं वोट आई देखिए यहां पर नाम है एक यह पुरा वोटिंग रूम है वोटिंग हॉल है आप देख सकते हैं और वो है गंग्रेल देन अभी कुछ टेम पहले उसी चवदा गेटो के उपर थे हम लोग अगर आप यहां घुमने आएंगे तो यहीं से देखना पड़ेगा आपको दूर से ही यहां पर बहुत सारे सेकृरिटी गौड भी रखा गया है अब इधार वोटिंग का रेल भी चितका हुआ है यहां पर लिखा हुआ है इस वोट का पति व्यक्ति पर व्यक्ति इतना कितना प्राइज है यहां पर लिखा हुआ है यहां पर आने के बाद सच में लगता है कि हम कहीं बीच में आए हैं या पर समुद्र के खिनारे बैठे हैं थो चलिए गाइज आज यही शमापत करते हैं ओर जो पसंद आएख तो लाइक करें कमन करें शेयर करें और हमारे चैनल अब को भी तरत आपने सब्सक्याभ नहीं करें तो सस्क्याभ जोबस करें मिलते हैं नेसे व्लाउग वीडियो करें